शानन पावर प्रोजेक्ट को लेकर आज उच्चतम न्यायालय ने Himachal Pradesh सरकार द्वारा पंजाब सरकार की सिविल सूट को रद्द करने के लिए दायर की गई रिजेक्शन ऑफ प्लेंट की एप्लीकेशन पर सुनवाई के पश्चात नोटिस जारी कर पंजाब सरकार को आठ नवंबर से तक जवाब देने के आदेश दिए हैं। Himachal Pradesh सरकार ने आज सुप्रीम कोर्ट को बताया कि पंजाब सरकार द्वारा दायर सिविल सूट सुप्रीम कोर्ट में दायर ही नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये सिविल सूट जो दायर किया गया है वो एक ट्रीटी के ऊपर बेस्ड है, एक एग्रीमेंट के ऊपर बेस्ड है तथा आर्टिकल एक सौ इकतीस के अंतर्गत कोई भी सूट जो ट्रीटी के बेस्ड पर बेस्ड हो या किसी एग्रीमेंट के बेस पर बेस्ड हो, वो सूट वहाँ पर नहीं चलाया जा सकता है, वो मुकदमा वहाँ पर नहीं चलाया जा सकता है। न्यायालय ने प्रथम दृष्टया हमारी दलीलों को सही समझते हुए उस याचिका पर नोटिस जारी कर पंजाब सरकार को जवाब देने के आदेश दिए हैं तथा पंजाब सरकार द्वारा शानन पावर को मेंटेन रखने, अपने पास रखने हेतु जो याचिका दायर की गई है उस पर भारत सरकार को भी जवाब देने के आदेश दिए हैं। मैं आप सबको बताना चाहता हूं कि शानन पावर प्रोजेक्ट के लिए उन्नीस सौ पच्चीस में तत्कालीन राजा मंडी ने भारत सरकार को, तत्कालीन भारत सरकार को सौ वर्षों के लिए, निन्यानवे वर्षों के लिए, निन्यानवे वर्षों के लिए लीज पर ज़मीन दी थी तथा वो लीज मार्च दो हज़ार चौबीस में समाप्त हो चुकी है। इस प्रकार से लीज समाप्त होने के पश्चात शानन प्रोजेक्ट पर Himachal Pradesh का हक है तथा Himachal Pradesh की जनता का हक है तथा पंजाब सरकार ने उस प्रोजेक्ट को अपने पास रखने हेतु उच्चतम न्यायालय का दरवाजा खटकाया है, जिसे Himachal Pradesh सरकार पुरजोर तरीके से उस अपने हकों को, अपने हक, अपने राइट्स को डिफेंड कर रही है सुप्रीम कोर्ट में तथा आठ नवंबर को अब रिजेक्शन ऑफ प्लेंट की एप्लीकेशन पर सुनवाई होगी।